आप सभी प्यारे व्यूअर्स का अगेन मैं welcome करता हूं YET के एडिटोरियल क्लास में। मेरा नाम है अमन बहल। आज सुबह का the Hindu का फर्स्ट आर्टिकल हम पढ़ने वाले हैं, बिल्डिंग कॉन्सेंट इसका टाइटल है। यह आर्टिकल लिखा हुआ है सेंटर और स्टेट्स के बीच में एक पावर स्ट्रगल चल रही है मेडिकल की सीट्स को लेकर के। अभी देखेंगे कैसी स्ट्रगल है। बहुत ही इंटरेस्टिंग लिखा हुआ आर्टिकल है और पढ़ने में मज़ा भी आएगा और आसान लिखा हुआ है, है ना। आपको मैं पढ़ाऊंगा टॉपर्स की तरह, मैं भी उसी तरीके से पढ़ाऊँ। हर सेंटेंस को ट्रांसलेट करेंगे और उसकी ग्रामर वोकैबुलरी को अलग से समझेंगे। आज आप जो भी सीखोगे अगले आधे घंटे में इस क्विज़ पे आपको अप्लाई करना है अपनी नॉलेज को। यहाँ से सीखो, क्विज़ को अप्लाई करो, 5 में से 5 नंबर लाओ। यही आपका आज का ऑब्जेक्टिव है इस क्लास का। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, वीडियो के लास्ट में सोल्यूशन मैं दूंगा। शुरू करेंगे, आइए कुछ नया सीखते हैं। कह रहा है बिल्डिंग कंसेंट। देखिए कंसेंट का मतलब होता है सहमति, आपस का अग्रीमेंट, और बिल्ड करना मतलब बनाना। कह रहा है आपस में अग्रीमेंट, आपस में सहमति बनाने की ज़रूरत है। अच्छा किस चीज़ पे भाई? PG medical education regulations 2021, post graduation medical जो एजुकेशन है, स्पेशलिस्ट डॉक्टर की जो पढ़ाई है, उस पर जो नए रेगुलेशंस आए हैं, जो नए रूल्स आए हैं 2021 में, उनके ऊपर। तो इस पढ़ाई पे जो रूल्स आए हैं ना 2021 में, स्टेट्स जो हैं भारत की उनको मानने को तैयार नहीं है और सेंटर को लगता है ये रूल्स बहुत ज़रूरी हैं, अगर इनको नहीं लाया गया तो देश में हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं हो पाएगा। तो दोनों के बीच में सहमति को बनाने की ज़रूरत है। समझ गए? डिटेल में आगे बता दूंगा मैं रूल्स क्या हैं। कंसेंट नाम के वर्ड को देखो, परमिशन को, अग्रीमेंट को, कंसेंसस को, यूनानिमिटी को हम कंसेंट बोलते हैं। आपकी किसी काम को करने की रजामंदी कहलाती है कंसेंट। ये लास्ट वाले दोनों वर्ड्स देख लेना, थोड़े एडवांस्ड हैं, बाकी ये सिंपल सा वर्ड है। आगे बढ़े, चलो अब इसके टाइटल पैराग्राफ से देखेंगे क्या कहना चाह रहा है। जरूर से एक लाइक और एक शेयर दें वीडियो को। आपके लाइक्स और शेयर्स एक सेकंड लगता है, लेकिन टीचर को बहुत मोटिवेशन मिलता है सेशंस को लाने के लिए। कह रहा है a consensus on the post graduation medical education regulations 2021 is a must. Simple सा सेंटेंस है। ऊपर आपने कंसेंट देखा ना, उसी का सिनोनिम है कंसेंसस। कह रहा है एक सहमति जो है, एक एग्रीमेंट जो है, एक रजामंदी जो है, इस वाले रूल पे पोस्ट मेडिकल एजुकेशन रेगुलेशंस 2021, कह रहा है ये बहुत ही इज क्या है, बहुत ही एक मस्ट है, जरूरी चीज़ है। मस्ट को मैं अभी डिटेल में करवाऊंगा, सेंटेंस समझ लो। कह रहे सहमति नहीं आई तो काम बनेगा नहीं, सहमति is a must, consensus is a must. Subject आपका कंसेंसस, वो अब आपके इज। अब आ जाओ मस्ट पे। देखो मस्ट एक नाउन भी है, एक एडजेक्टिव भी है और एक हेल्पिंग वर्ब भी है, तीनों ही काम करता है मस्ट नाम का वर्ड। लेकिन इसका सार ये है इस वर्ड का एसेंशियलिटी, किसी चीज़ के ज़रूरी होने की क्वालिटी। जहाँ भी आपको मस्ट वर्ड दिख जाए ना, किसी भी फॉर्म में हो, ज़रूरी होने की बात ही कर रहा होगा वो। जैसे we must work hard, हमें हार्ड वर्क करना चाहिए, हार्ड वर्क करना ज़रूरी है। यहाँ पे मस्ट वर्क नाम की मेन वर्ब के लिए हेल्पिंग वर्ब बन के आया है, जो यहाँ पे मस्ट जो है आपकी मॉडल हेल्पिंग वर्ब हो गई, ठीक है ना। वैसे ही working hard is a must, यहाँ पे मस्ट एक नाउन है, ए नाम के जो आर्टिकल के बाद में लगा हुआ है, इसका मतलब भी वही है, हार्ड वर्क करना बहुत ज़रूरी है, अ मस्ट है, है ना। ज़रूरी के लिए हम मस्ट नाम के वर्ड को यूज़ करते हैं। And working hard is a must condition for success, hard work जो है एक ज़रूरी कंडीशन है कामयाबी के लिए, सफलता के लिए। यहाँ पे मस्ट जो है इस कंडीशन नाम के नाउन को मॉडिफाई कर रहा है एडजेक्टिव बन के। देख रहे हो, किसी भी फॉर्म में आ जाइए, कितने मर्जी रूप बदल ले, इसका काम जो है ना हमेशा ज़रूरी से ही होता है। ज़रूरी नाम का वर्ड इसके मीनिंग में ज़रूर आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे मस्ट हो गया एक नाउन। अब एक काम करेंगे, इस आर्टिकल में जितने भी एडवांस्ड वर्ड यूज हुए ना, सारे के सारे मैं आपको अलग से लेकर के वोकैबुलरी बता देता हूँ, ताकि जब आप आर्टिकल पढ़ो आपको हर चीज़ फ्लो में समझ में आए। ये अपनी वोकैबुलरी शीट है, सारे पुराने वर्ड्स जो भी मैंने आपको डिटेल में करवाए हैं, ऑलमोस्ट इसमें मेरे ख्याल से 400 वर्ड्स हो गए हैं, है ना, डिटेल में करवाए हुए हैं। सारे वर्ड्स को आप इसमें से देख सकते हो, रिवीजन कर सकते हो, और इस शीट को आप डाउनलोड करें टेलीग्राम ग्रुप से, है ना, यहाँ पे आपको मिल जाएगी। चलिए आज के कौन कौन से वर्ड्स हैं देखो, कन्वर्जेंस, डाइवर्जेंस, दो वर्ड्स मैंने आपको कुछ दिन पहले करवाए थे, आज वो होंगे रिपीट। कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस। कन मतलब साथ में, वर्ज मतलब मुड़ना। जब दो चीज़ें साथ में मुड़ती हैं, अग्रीमेंट में होती है, कंकरेंस में होती हैं, तो वो कहलाती है कन्वर्जेंस वाली, है ना। मीट करने वाली, कॉन्फ्लुएंस इसका एक सिनोनिम है कन्वर्जेंस का। कन्वर्ज नाम की वर्ब से ही कन्वर्जेंस नाम का नाउन बना है। डिटेल में मैं आपको करवा चुका हूँ, यहाँ सिर्फ रिवीजन करवा रहा हूँ। इस वर्ड को पहले हम कर चुके हैं डिटेल में। कन्वर्जेंस को आप ऐसे यूज कर सकते हो जैसे COVID-19 vaccines are the result of convergence of many streams of science. COVID-19 की जो वैक्सीन है वो एक नतीजा है आपस में मेल का, कन्वर्जेंस का, साइंस की कई स्ट्रीम्स के। तो सिर्फ डॉक्टरों ने नहीं बनाई है, तरह तरह के डॉक्टरों ने इस वैक्सीन को बनाया है। कोई जानवरों का डॉक्टर है, कोई इंसानों का डॉक्टर है, हर तरह के जो है साइंटिस्ट को इन्होंने लेकर के कन्वर्ज करवा के इस वैक्सीन को बनवाया है। ऐसे इस वर्ड को आप जो है यूज़ करते हैं। डाइवर्जेंस कन्वर्जेंस का बिल्कुल उल्टा है, इसको हम बोलते हैं डिसएग्रीमेंट या डिफरेंस। जैसे the divergence between the incomes of the rich and poor seems to be increasing. जो डिफरेंस है, जो डाइवर्जेंस है, जो डिसएग्रीमेंट है इनकम में अमीर और गरीब की, वो बढ़ता जा रहा है, दिखाई देता है, इंक्रीज होता जा रहा है। तो एक दूसरे के उल्टे वर्ड हैं कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस। अब देख लो आज के नए वर्ड्स तीन हैं। पहला है डिस्कशन, दूसरा है इंपोर्ट और तीसरा है ले बेयर नाम की फ्रेजल वर्ब। देखिए डिस्क्रिप्शन का मतलब होता है आपकी जजमेंट, आपका विवेक। जैसे आपने मुझसे पूछा यार कौन सी गाड़ी लूँ, क्रेटा लूँ या ऑडी लूँ, मैंने बोला यार आपके विवेक पे आप जो गाड़ी लेना चाहो वो ले सकते हो। ये आपकी जजमेंट की बात है, आपके डिस्क्रिप्शन की बात है। मुझसे मत पूछो, मुझे गाड़ियों के बारे में नहीं पता है, आपको पता होगा तो आप अपने हिसाब से ज़रूर जो है बाय करो। तो आपकी जजमेंट, आपका विवेक कहलाता है डिस्क्रिप्शन।
Bail is granted at the discretion of the court. Bail जो है वो ग्रांट की जाती है जजमेंट पे कोर्ट की, जज साहब की। जज साहब की जजमेंट होती है, जज साहब का विवेक होता है, अगर उनको लगेगा तो आपको जो है बेल मिलेगी, है ना, जमानत मिलेगी, नहीं लगेगा तो वो आपको बेल नहीं देंगे। इसको विजडम भी बोलते हैं। और डिस्क्रिप्शन से एडजेक्टिव बनता है डिस्क्रिशनरी, आपकी जजमेंट वाला। जैसे डिस्क्रिशनरी एक्सपेंडिचर है, ऐसा खर्चा है जो आपने अपनी इच्छा से कर दिया है, जरूरत नहीं थी उसे करने की, आपको लगा आपको करना चाहिए तो आपने उसको कर दिया, है ना, कोई ज़रूरी नहीं था वैसे करना। इंपोर्ट, इंपोर्ट आप जानते हो आयात को बोलते हैं, लेकिन इंपोर्ट का एक और मीनिंग भी है, किसी चीज़ की महत्वपूर्णता, इंपॉर्टेंस। आयात तो समझते हो ना, इंपोर्ट करना गुड्स को, सर्विसेज को किसी दूसरी कंट्री से, वो इंपोर्ट तो इंपोर्ट होता ही है, लेकिन इंपोर्ट इंपॉर्टेंस को भी बोला जाता है शॉर्ट फॉर्म में। जैसे climate change and global warming are matters of great importance. पर्यावरण में जो बदलाव है, क्लाइमेट जो चेंज है, ग्लोबल वार्मिंग जो है, ये दोनों चीज़ें ऐसे मैटर्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंस के हैं, बहुत महत्वपूर्ण जो है ना, ये दोनों इंपॉर्टेंट मैटर्स हैं। तो इंपोर्ट को इंपॉर्टेंस का शॉर्ट फॉर्म की तरह भी यूज़ करते हैं, याद रखें इस वर्ड को। इसेंशियलिटी बोल दें, इसकी एडजेक्टिव फॉर्म होगी इंपॉर्टेंट। लास्ट हमारे पास फ्रेजल वर्ब ले बेयर। ले का मतलब लिटाना, बेयर का मतलब बिना किसी कवर के, बिना किसी कवरिंग के। जब आप किसी चीज़ को ले बेयर करते हैं ना तो सबके सामने खुला रख देते हैं, आप किसी चीज़ को एक्सपोज करते हैं, रिवील करते हैं। जैसे एक घोटाला है, मैं उस घोटाले की जांच कर रहा हूँ, जांच करने के बाद में उस घोटाले की जुड़ी हुई हर चीज़ को मैंने पुलिस में और जो है अखबारों में दिया। अब मैंने उस घोटाले को ले बेयर कर दिया सबके सामने, उस घोटाले के कपड़े उतार दिए और उतार करके सबके सामने रख दिया, उसको एक्सपोज कर दिया है। समझ गए ना? ले बेयर का मतलब ही होता है किसी चीज़ का खुलासा करना, किसी चीज़ का भंडाफोड़ करना, एक्सपोज करना। जैसे the pandemic has laid bare the poor state of health infrastructure of many nation. इस महामारी ने खुलासा कर दिया है खराब स्थिति का हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत सारी दुनिया के कंट्रीज़ की। सबको लगता था इटली तो ऐसा है, अमेरिका तो ऐसा है, इंडिया तो ऐसा है, अब पता लगा कैसा है, है ना। पैंडमिक आने के बाद पता लगा कि कितना हमारा हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत है और कितना जो है नुकसान वाला है। चलिए इसके सिनोनिम हो गए अनवेल या ब्रिंग टू लाइट, दोनों का मतलब ये होता है पर्दा हटाना या किसी चीज़ को सबकी नज़रों में लाना। तीन ही वर्ड्स हैं आज के, रिवीजन कर लेना। आगे बढ़ते हैं। सैटरडे संडे को आपको क्लास मिलेगी, है ना, रिवीजन वाली, वो क्या आपकी मैं क्लास लेकर के आता हूँ। अब एक काम करते हैं, फटाफट से मैं आपको दे देता हूँ आज की समरी, किस बारे में आर्टिकल लिखा हुआ है। उससे पहले ऐड करूँगा एक छोटी सी चीज़। आप किसी भी Exam की तैयारी करते हो इंडिया के, जितना ज़रूरी उसके कॉन्सेप्ट सीखना है उतना ही ज़रूरी है लास्ट मोमेंट पे उसके एग्जाम्स को देना, मॉक टेस्ट को। और मॉक टेस्ट के अंदर टेस्टबुक भारत का लीडिंग ब्रांड है। फॉर एग्जाम्पल आप देख पा रहे होंगे, चाहे एसएससी हो, चाहे बैंक्स हो, चाहे यूपीएससी हो, चाहे डिफेंस हो, हर Exam के हज़ारों मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं एक सिंगल पैकेज के अंदर। अब ये 17,000 मॉक टेस्ट का पूरा पैकेज जो है आपको मिलता है 299 रुपीज़ में एक साल के लिए और 399 में 2 ईयर्स के लिए। और ध्यान रखें, जब आप बाय करें ना तो YET10 coupon code लगा लेना, 10% एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। बाइंग लिंक को मैं डाल रहा हूँ कमेंट सेक्शन में, फर्स्ट कमेंट में पिंड है, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं।
देखो समरी सीधी सी है। मेडिकल कॉलेजेस हैं बहुत सारी स्टेट्स में, हर स्टेट में आपको मिलेंगे, राजस्थान, गुजरात, पंजाब, जहाँ जाओगे। ये कॉलेजेस चलते हैं स्टेट गवर्नमेंट के खर्चे से, जिस स्टेट में वो कॉलेज जो है बना हुआ है। अब इन कॉलेजेस में जो पीजी की सीट है, डॉक्टर की पीजी की जो पढ़ाई की सीट है, उसमें 50% सीट्स की पावर है स्टेट गवर्नमेंट के पास भरने की और 50% सीट्स की पावर है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भरने की, सेंटर कोटा से। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक नया जो है रेगुलेशन बना दिया और बिना किसी से पूछे इस रेगुलेशन में ये लिखा हुआ है अब से 100% पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आएगी, केंद्र सरकार निर्धारित करेगी कौन पीजी करेगा और कौन नहीं करेगा, कैसे डॉक्टर बनेगा, किस कॉलेज से। अब स्टेट क्या है इस बात से खफा हो गई। उनका ये कहना है कि स्टेट जब स्टेट के खर्चे पे चलता है, राज्य सूची का पार्ट है स्वास्थ्य, तो आप हमसे पावर्स को छीन नहीं सकते हो, हमारे पास 50% पावर्स रहने दो। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि ये जो काम करा है सेंटर ने बहुत अच्छा काम किया है, ये रेगुलेशन देश हित में है। सेंटर के हाथ में जैसे ही पावर्स आएंगी ना, क्वालिटी स्टैंडर्ड सब बढ़ेगा हमारे हॉस्पिटल्स, हमारे डॉक्टर्स का। लेकिन जिस तरीके से रेगुलेशंस को लाया गया बिना बातचीत किए, वो गलत है। अब सेंटर को ये करना चाहिए कि इसके फ़ायदे नुकसान सबको बुला करके समझाए, सभी स्टेक होल्डर्स को, स्टेट गवर्नमेंट्स को, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को, और कंसेंसस को बिल्ड करे और फिर इस रूल को लागू करे। रूल अच्छा है लेकिन लागू करने का तरीका गलत है, अपनी मनमर्जी से मत करो, सबको बुला के और समझा के करो। बस यही आज इसकी समरी है। आज की टोन है अर्जेंट। जब भी आपको टाइटल में मस्ट नाम का वर्ड दिखे, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, ये चीज़ हमें करनी चाहिए, तो सेंस ऑफ अर्जेंसी वाली टोन होती है, अर्जेंट टोन का आर्टिकल वो होता है। अब एक क्वेश्चन रखूंगा इसी समरी से रिलेटेड आपके सामने, 3 आर्ग्यूमेंट्स में उसका आंसर करना। मैं भी लिखता हूँ, फर्स्ट कमेंट में इसी वीडियो के आपको मेरी राइटिंग में मिलेगी, आप भी लिखना शुरू करो। देखो क्वेश्चन ये है, अगर पिछले 8 से 10 साल को आप ध्यान से देखो तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे अच्छे रूल्स बनाए हैं, लेकिन लगाने का तरीका बहुत अलग होता है सरकार का। सरकार क्या करती है, बिना किसी से पूछे उन रूल्स को सीधे इंप्लीमेंट कर देती है। इस वजह से रूल्स अच्छे होने के बावजूद समाज में झगड़े होते हैं, गलतफहमियाँ होती हैं। आप इस सोच से, इस पॉलिसी से जो गवर्नमेंट की है, कितना इत्तेफाक रखते हैं? क्या अगर रूल अच्छा है तो बिना किसी से पूछे उसको लगा दिया जाए, या फिर हर रूल को चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो, डिस्कशन के बाद, कंसेंसस बिल्ड करने के बाद समाज में सबके साथ फिर उसको इंप्लीमेंट किया जाए? सही तरीके से 3 सेंटेंस में आंसर करना, मेरा आंसर आपको फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। शुरू करें। कह रहा है the Indian Medical Association IMA, the largest organisation of doctors in India, has demanded that the National Medical Commission या NMC withdraw the draft post graduation medical education regulation 2021। कह रहे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन जो है, IMA जो है, अच्छा ये क्या है? ये सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है डॉक्टर्स की हमारे देश में, भारतवर्ष में। कह रहा है ये जो एसोसिएशन है जो कि सबसे बड़ी लार्जेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, कह रहा है इसने डिमांड किया है, मांग कर चुकी है, और किस चीज़ की, दैट वो ये की ये जो NMC जो है ना, NMC national medical commission जो कि सेंटर का पार्ट है, ये विड्रॉ करे, ये वापस खींच ले अपने ड्राफ्ट इस जो रेगुलेशन को, इस कानून को जो भी ड्राफ्ट अवस्था में है, जिसको अभी लगाया जाना जो है बाकी है।
समझ गए ना? तो कह रहा है ये IMA का फैसला है, डिमांड कर दिया इन्होंने कि आप इसको वापस खींच लो। अब देखो सेंटेंस में सब्जेक्ट है आपका IMA, the आगे लगा हुआ है, सरकारी संस्था है तो द लगाना जरूरी है। संस्था का वर्ब है इसकी has demanded, present perfect tense में, सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर वर्ब है। NMC की वर्ब है विड्रॉ। अब मेरा आपसे सवाल ये है भाई, NMC तो सिंगुलर है, जैसे ये सिंगुलर थी तो हैज लगा हुआ है, ये भी तो सिंगुलर है ना। सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए सिंगुलर वर्ब क्यों नहीं लगाई, पीछे इस वर्ब के एस क्यों नहीं लगा हुआ? पहले आप सोचो, फिर मैं आपको पूरा सिस्टमेटिकली बताता हूँ क्यों ऐसा हुआ है। चलो, अगर रेगुलर पढ़ते हो तो एक सेकंड में आपको झटके में जवाब आना चाहिए इसका। ये लगा हुआ है प्रेजेंट सब्जेक्टिव मूड, क्यों लगा हुआ है, कैसे लगा हुआ है, मैं आपको समझा देता हूँ। देखो प्रेजेंट सब्जेक्टिव मूड का मतलब समझो वर्ब की बेस फॉर्म, एस या ES के बिना वर्ब की base form present subjunctive mood में जरूर लगेगी। और ये कब लगेगा? जब फर्स्ट क्लोज में ऑर्डर, विश या कमांड हो और फिर दैट लग के सेकंड क्लोज आए, उसके अंदर आपको इसको ट्रिगर करवाना है। फर्स्ट ऑर्डर में कोई, फर्स्ट क्लोज में कोई इच्छा हो, कोई आदेश हो, ऑर्डर हो, कोई कमांड हो, है ना, कोई ज़रूरी बात लिखी हो, तो सेकंड क्लोज में PSM को आप ट्रिगर करें। जैसे सेंटेंस को देखो, the mother wished that his son wins the match. माँ ने चाहा, विश किया, भगवान से प्रार्थना की कि उसका बेटा मैच जीत जाए। देखो फर्स्ट क्लोज है the mother wished, यहाँ पे विश दिख रही है आपको, माँ की इच्छा कामना दिख रही है। दैट के बाद में सेकंड क्लोज शुरू हुआ। अब सेकंड क्लोज में PSM लगना चाहिए, लेकिन सेकंड क्लोज कैसे बनाए? His son wins the match. देखो सन के लिए विंस आना ठीक है, आ सकता है, सन सिंगुलर है, सिंगुलर वर्ब को लगाना बिल्कुल ठीक होगा, लेकिन PSM बोलता है आप वर्ब के पीछे एस को नहीं लगा सकते हो, वर्ब की बेस फॉर्म को यूज करो और यहाँ पे लिखो his son win the match. थोड़ा सा आपको काउंटर इंट्यूटिव लगेगा यहाँ पे कि सर सन के साथ में विन कैसे आ गया। ये इसलिए होता है क्योंकि बीच में शुड रखा हुआ है, ये आपको दिख नहीं रहा है, प्रेजेंट सब्जेक्टिव मूड का पार्ट होता है ये, समझ गए ना। शुड के बाद में विंस तो आ नहीं सकता, बस ये शुड लिखना नहीं है आपको, बीच में रखा हुआ है, ऐसा आप समझ लो। अब अगला सेंटेंस देखो, the court ordered that the government will provide subsidy to farmers. Court ने ऑर्डर किया कि गवर्नमेंट जो है प्रोवाइड करेगी सब्सिडीज फार्मर को, जो है किसानों को। ऑर्डर आ गया फर्स्ट क्लोज के अंदर, दैट आ गया, सेकंड क्लोज शुरू हो गया। अब क्या करें भाई, आप यहाँ पे इस विल को निकालो और इस प्रोवाइड को प्रोवाइड ही रहने दो, प्रोवाइड्स मत लगाना, बीच में शुड लगा हुआ है, बस आपको दिख नहीं रहा ना, आपको लिख के आना है, सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए। The government provide subsidy to farmers. और वैसे ही it is essential that this project is finished by today itself. ये बात जरूरी है कि ये प्रोजेक्ट आज शाम तक खत्म किया जाए। ये पैसिव वॉइस का सेंटेंस है, लगाना है प्रेजेंट सब्जेक्टिव मूड, क्योंकि एसेंशियल नाम का वर्ड आ गया है, सेंस ऑफ अर्जेंसी आपको दिख रही है, है ना। क्या करें भाई, प्रोजेक्ट is finished की जगह आप लिखो should be finished, और क्या करो, इस शुड को यहां से हटा दो, सिर्फ समझने के लिए, आपके लिखने के लिए नहीं है। आप लिखोगे this project be finished by today itself.
समझ गए हो? I think जरूरत नहीं पड़ेगी इससे ज़्यादा समझाने की, बहुत डिटेल में बता दिया मैंने आपको। यहाँ भी यही हुआ है, एनएमसी विड्रॉ लिखा हुआ है, बीच में शुड लगा हुआ आपको दिख नहीं रहा, यहाँ पे विड्रॉज नहीं लिखा हुआ। बढ़े आगे, चलो। कह रहा है in its current form it notes that there shall be common counselling for admission in all medical educational institutions to all postgraduate broad specialty courses, diploma, MD, MS on the basis of merit list of the national exit test. अब बता रहा है इस रूल में लिखा क्या हुआ है जिससे सबको परेशानी हो रही है। कह रहा है अपनी करंट फॉर्म में इस रूल की जो हाल का रूप है, इस रूल का, कह रहा है ये रूल नोट करता है दैट वो ये कि there shall be, वहाँ होना चाहिए एक कॉमन काउंसलिंग, सबके लिए बराबर काउंसलिंग, और किसके लिए, एडमिशन के लिए ऑल मेडिकल एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में, चाहे स्टेट के हों चाहे सेंटर पे हों, और किस लिए, post graduate broad speciality courses के लिए। आप आँख के डॉक्टर बनना चाहते हो, आप सर्जन बनना चाहते हो, न्यूरो सर्जन बनना चाहते हो, तो ऐसे डिप्लोमा, एमडी और एमएस के कोर्सेज के लिए सेंटर बोलता है कॉमन काउंसलिंग हो सभी के सभी सीट्स के लिए, चाहे सेंटर का कॉलेज हो चाहे स्टेट का कॉलेज हो। अच्छा, और किस बेसिस पे हो? ये बेसिस पे हो मेरिट लिस्ट की और जो है नेशनल एग्जिट टेस्ट की। नेशनल जो टेस्ट है उसी के हिसाब से काउंसलिंग हो, सेंटर गवर्नमेंट डिसाइड करे किसको जो है सीट मिलेगी और कहाँ पे मिलेगी। समझ गए? आ जाओ इस सेंटेंस पे देखने वाली चीज़ें। इट की वर्ब है नोट्स, काउंसलिंग की वर्ब है शैल बी। कॉमन काउंसलिंग जो है सब्जेक्ट है, वर्ब शैल बी इससे पहले रखी हुई है क्योंकि ये क्लोज शुरू हो रहा है देयर से। देयर से जब भी क्लोज शुरू हो वर्ब के बाद में आप सब्जेक्ट को रखें, तो there shall be और फिर सब्जेक्ट है काउंसलिंग, है ना। इट्स यहाँ पे इस ड्राफ्ट नोटिफिकेशन के लिए आया है, इस रूल की करंट फॉर्म में ये इट्स जो है ना इस रूल के बारे में प्रोनाउन यूज किया हुआ है। अब मैं आपसे एक छोटा सा कॉन्सेप्ट डिस्कस करूंगा काउंसिल वर्सेस काउंसिल का। ये पहला वर्ड है काउंसिल, दूसरा वर्ड है काउंसिल। बोलने में एक जैसे ही है ऑलमोस्ट, लेकिन दोनों वर्ड्स डिफरेंट है। ये काउंसिल एक नाउन है और एक वर्ब है। इसका मतलब होता है किसी को काउंसिल देना। काउंसिल का मतलब होता है सलाह, एडवाइस, अच्छी सलाह। तो काउंसिल का मतलब है किसी को सलाह देना या फिर सलाहकार जो आपको सलाह देने वाला है वो भी काउंसिल कहलाता है। और काउंसिल एक नाउन है, इसका मतलब होता है सभा या मीटिंग या कमेटी, है ना, कोई समिति को बोलते हैं हम इंग्लिश में काउंसिल। स्पेलिंग देख लेना, उसी के हिसाब से करेक्ट वर्ड को करेक्ट प्लेस पे आपको यूज करना है। देखो, अ काउंसिल या council has been set up to counsel या counsel the PM on international matters. एक समिति को सेटअप किया जा चुका है सलाह देने के लिए पीएम साहब को अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पे। अब देखो कमेटी को, समिति को, इसलिए मैं यूज करूंगा यहाँ पे काउंसिल को। A council has been set up. अच्छा, काउंसिल क्यों सेटअप हुई है? सलाह देने के लिए, तो काउंसिल करने के लिए, तो to counsel the PM, to counsel the PM on international matters. English मुश्किल नहीं है, लेकिन उसके लिए जिसने सब कुछ सीखा है। सीख लोगे तो बड़ा आसान है और नहीं सीखोगे तो इंग्लिश मुश्किल है, है ना। चलो, कह रहा currently admissions to such programs are based on the post graduate NEET. कह रहा हाल में जो एडमिशन है ऐसे प्रोग्राम्स में वो बेस्ड ऑन है, वो आधारित है पोस्ट ग्रेजुएट नीट के ऊपर। ये जो नीट का एग्जाम है पोस्ट ग्रेजुएट वाला, उसके हिसाब से होता है। सेंटर कहता है NET के हिसाब से करूंगा, NEET के हिसाब से नहीं करूंगा। एडमिशंस की वो है आर बेस्ड, पैसिव वॉइस में। आगे बढ़ते हैं। कह रहा half the seats to the various courses are based on the all India quota and the rest are admitted by the state governments which comply with reservation norms. कह रहा आधी सीट्स, अब ये NET में से कैसे आती हैं? कह रहा आधी सीट जो है ना अलग अलग कोर्सेज में MD, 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 MS और डिप्लोमा में, वो बेस्ड ऑन होती हैं ऑल इंडिया कोटा से। सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड कर लेता है किसको कहाँ रखना है, और बाकी की जो बची हैं आधी वाली वो एडमिट होती हैं स्टेट के द्वारा, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, जो स्टेट गवर्नमेंट जो है कंप्लाई विद भी करती हैं, पालना करती हैं आरक्षण के नियमों की, रिजर्वेशन नॉर्म्स की। तो ऐसा होता है, है ना, अभी तक ऐसा होता आ रहा है, आधा तुम आधा हम। अब आओ सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें, हाफ ऑफ the seats की वर्ब है are based on passive voice में, और the rest की वर्ब है are admitted again passive voice में। विच जो है ना, विच, ये which state government के लिए आया हुआ रिलेटिव प्रोनाउन है, वो स्टेट गवर्नमेंट्स जो कि कंप्लाई विद करती हैं, इस विच की वर्ब है कंप्लाई विद। गवर्नमेंट्स प्लूरल है, एंटीसीडेंट प्लूरल है, इसीलिए विच को हमने प्लूरल वर्ब दी है, पीछे एस को नहीं लगाया है, समझ गए। चलो, comply with, abide by, adhere to, ये तीनों अलग अलग हैं पर इनका मीनिंग ऑलमोस्ट एक जैसा है, किसी चीज़ का सख्ती से फॉलो करना। अब मैं कंप्लाई के बाद में विद ही लगाऊंगा, बाय नहीं लगाऊंगा, टू नहीं लगाऊंगा। अबाइड के बाद में बाय आएगा, टू नहीं आएगा, विद नहीं आएगा। तो ये तीनों को जोड़े जो ना आपको याद रखने पड़ेंगे, इनमें कंफ्यूजन हो जाती है आपस में। बढ़े आगे, आज के क्विज में यूज हो गए। कह रहा the IMA contends that the draft regulations leave states with no power or discretion to manage admissions to the state medical colleges which rely on state funds. अब बता रहा है IMA को क्या परेशानी है इस कानून से। कह रहा है IMA content करता है, कंटेंट करने का मतलब है काउंटर आर्गुमेंट रखना, किसी चीज़ के सामने अपनी बात को जोर से रखना। कह रहा है IMA का कहना है, काउंटर आर्गुमेंट ये है कि ये जो ड्राफ्ट रेगुलेशंस हैं ये छोड़ती हैं स्टेट्स को किसी भी पावर के साथ नहीं, और ना ही किसी विवेक के साथ, डिस्क्रिशन के साथ मैनेज करने का एडमिशंस को स्टेट मेडिकल कॉलेजेस में, और वो कॉलेजेस जो रिलाई ऑन करते हैं, जो कि चलते हैं, डिपेंड करते हैं स्टेट के फंड्स पे। तो IMA का यही कहना है कि स्टेट गवर्नमेंट अपना पैसा लगा के कॉलेज चलाती है, आप इसमें स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर क्यों नहीं छोड़ रहे हो कि वो अपने हिसाब से अपने कोटा से कुछ सीट्स को रखे? आप क्यों चाहते हो कि सारी की सारी सीट्स जो हैं सेंट्रल गवर्नमेंट अपने आप से मैनेज करे? ये इनका कंटेंशन है, समझ गए। The IMA की वो है कंटेंट्स, रेगुलेशंस की वो है लीव, डिस्क्रिप्शन आप जान गए हो, जजमेंट, विवेक, विजडम, किसी काम को करने की आपकी जो है इच्छा है ना।
स्टेट मेडिकल कॉलेजेस जो हैं इसको हमने रिलेटिव प्रोनाउन दिया है विच, इसीलिए प्लूरल जो है एंटीसीडेंट की वजह से वर्ब को हमने रिलाई रखा है, पीछे एस को नहीं लगाया। रिलाई ऑन, डिपेंड ऑन और तीसरा कौन सा है, हिंज ऑन। ये तीनों हिंज ऑन, अपॉन भी लगा सकते हो, ऑन अपॉन एक ही बात है। ये तीनों ऐसे ही चलते हैं, कहीं ऐसा ना हो आपने रिलाई एट लिख दो, है ना, तो ये फिक्स प्रेपोजिशन फ्रेज है। हिंज ऑन लिखो, अपॉन लिखो, हिंज एट मत लिखे आना कहीं पे, ये गलत हो जाएगा। तो ये तीनों के तीनों सिनोनिम है। आगे बढ़े, कह रहे states did not have the freedom to decide on student intake, they would find it hard to provide quality medical services to the local population. अब बता रहा है रियल रीजन क्या है। कह रहा है अगर स्टेट्स के पास नहीं हो फ्रीडम डिसाइड करने की, स्टेट्स के पास नहीं हो आज़ादी डिसाइड करने की स्टूडेंट की इंटेक पे, स्टूडेंट की आवक पे। इंटेक का मतलब है इनकमिंग, कितने स्टूडेंट आपको इनकमिंग करवाने हैं, कैसे स्टूडेंट आपको इनकमिंग करवाने हैं। कह रहा है अगर स्टेट्स के पास ऐसी ना हो तो स्टेट्स फाइंड करेंगी इसको बड़ा ही मुश्किल, स्टेट्स पाएंगी इस चीज़ को बड़ा ही कठिन, और किस चीज़ को देना क्वालिटी मेडिकल सर्विसेज को लोकल पॉपुलेशन को। अगर आप स्टेट से सारा कोटा छीन लोगे तो राजस्थान में बिहार के, पंजाब के, वहाँ के बच्चे आकर के पढ़ने लगेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट उनको लेकर के आएगी, तो अल्टीमेटली स्टेट गवर्नमेंट का पैसा है उस पर दूसरी स्टेट के बच्चे पढ़ेंगे और स्टेट अपनी पॉपुलेशन को क्वालिटी मेडिकल सर्विसेज नहीं दे पाएगी। ये कहना है स्टेट गवर्नमेंट्स का। समझ गए? पहले सेंटेंस की स्ट्रक्चर देख लो। स्टेट्स की वर्ब है did not have, दे की वर्ब है वुड फाइंड। अब ये did not have जो है पास्ट की बात नहीं कर रहा है, इफ लग गया है। स्ट्रक्चर को ध्यान से समझो और मुझे बताओ, जो लोग समझ सकते हैं वो जरूर बताना कौन सा कंडीशनल हमने यहाँ पे यूज किया है। ये रियल पास्ट है, अनरियल पास्ट है, रियल फ्यूचर है, अनरियल फ्यूचर है, फर्स्ट कंडीशनल है, सेकंड कंडीशनल है, थर्ड कंडीशनल है। बहुत बार कर चुके हैं, अब मैं आपको बताऊंगा तो आप प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, है ना। कंडीशनल की वीडियो देख लो जिन्होंने नहीं देखी है, बेसिक ग्रामर की प्लेलिस्ट में रखी है, और फाइंड करके मुझे बताओ कौन सा कंडीशनल है और कौन सा पास्ट या फ्यूचर बताता है। बढ़े आगे, चलो। यहीं से आपकी तैयारी होती है। आप जो ग्रामर सीखते हो ना उसको अप्लाई किया करो यहाँ पे, सीख करके थोड़ा ना अलमारी में रखनी है वो। कह रहा the proposed regulations flow from the provisions of the National Medical Commission Act 2019 that itself replaced our Medical Council Act of India and was a subject of extreme friction between medical professionals and the center. ये सेंटेंस में गलती है। कैसे गलती है? जब रात को मैं बनाता हूँ, ये 12:30 बजे क्लास आती है, मतलब ये जो आपका पब्लिश होता है आर्टिकल ऑनलाइन, उस वक्त यहाँ पे फॉलो फ्रॉम लिखा हुआ था। शायद सुबह की अखबार में इन्होंने गलती को सही कर दिया होगा। यहाँ पे आना चाहिए फ्लो फ्रॉम, फॉलो फ्रॉम नहीं फ्लो फ्रॉम। देख लेना अखबार में क्या सही है क्या गलत है। वैसे रात वाले में तो ये गलत मिला मुझे। कह रहा है जो प्रपोज रेगुलेशन है वो फ्लो फ्रॉम होते हैं। फ्लो फ्रॉम का मतलब होता है निकल करके आना, ड्रॉ फ्रॉम होना, ओरिजिनेट फ्रॉम होना। जैसे गंगा किसी ग्लेशियर से निकलती है तो फ्लो फ्रॉम होती है। तो ये रेगुलेशन भी ऐसे ही निकल करके आते हैं, फ्लो फ्रॉम होते हैं उन कानूनों से, प्रोविजन से जो है नेशनल मेडिकल कमीशन एक्ट 2019 का। इसी कानून के अंदर ही ये रेगुलेशन लिखी हुई थी और वहीं से निकल रही है।
अब ये कानून कौन सा कानून है? ये वो एक्ट है जिसने खुद ने ही इटसेल्फ रिप्लेस कर दिया मेडिकल काउंसिल एक्ट इंडिया को, और ये वो कानून भी है जो सब्जेक्ट था, जो एक मुद्दा था एक्सट्रीम फ्रिक्शन का, बहुत ज़्यादा तनाव का, मेडिकल प्रोफेशनल्स, डॉक्टर्स और सेंटर के बीच का। तो ये पहले एक्ट आया था 19 में, तब भी डॉक्टरों ने इसकी खूब जो है इसके खिलाफ जो है उन्होंने अपना ऑब्जेक्शन दिखाया था। इसी में से ये नया जो प्रोविजन है निकल करके आया है, इस पर भी ऑब्जेक्शन दिखा रहे हैं। समझे सेंटेंस को? रेगुलेशंस की वर्ब है फ्लो फ्रॉम, अगेन ये फ्लो फ्रॉम होना चाहिए, ड्रॉ फ्रॉम या ओरिजिनेट फ्रॉम होना चाहिए। स्पेलिंग में गलती है, रात को मिस्टेक थी, शायद सुबह इन्होंने सही कर दिया होगा। दैट की वर्ब है रिप्लेस्ड, ये एक्ट के लिए हमने दैट नाम का रिलेटिव प्रोनाउन यूज किया है, वो वाला एक्ट जिसने रिप्लेस कर दिया था। अच्छा, दैट की दूसरी वर्ब है वॉज। आइडियली यहाँ पे विच आना चाहिए। एक्ट जो है एक प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन के लिए हमेशा विच नाम का रिलेटिव प्रोनाउन यूज करते हैं। करेक्टली अगर आप देखो तो यहाँ पे आप विच को यूज करो, ना कि दैट को। बढ़ेंगे आगे। एडिटर्स गलती करते हैं क्योंकि उनका पेपर नहीं है ग्रामर का, आपका पेपर होता है इंग्लिश में, इसलिए आपको गलतियों को पकड़ना है। कह रहा इन बोथ इंस्टेंसेस, फ्रिक्शन समझ गए ना, फ्रिक्शन का मतलब होता है आपस का घर्षण, आपस का जो आपस की लड़ाई होती है ना, उसको बोलते हैं फ्रिक्शन, तनाव को। कह रहा in both the instances the heart of the objection is states discomfort with ceding powers to the centre. कह रहा दोनों ही मुद्दों में, जब ये एक्ट आया था 2019 में तब, और अब जो कानून आया 2021 में तब, कह रहा दोनों इंस्टेंसेस पे जो हार्ट है ना, जो दिल है, और किसका ऑब्जेक्शन का, सारे विरोध का, कह रहा वो है स्टेट्स का डिस्कम्फर्ट, स्टेट्स की परेशानी, और किसके साथ, सीड करने के साथ पावर्स को, गिव अप करने के साथ ताकतों को सेंटर के सामने। स्टेट बोलती है अपनी पावर्स को हम सेंटर को क्यों दें। दोनों बार ही स्टेट्स का सारा मुद्दा जो है परेशानी का वो यही है, हमारी पावर सेंटर जो है छीनना चाहता है। समझ गए। हार्ट की वर्ब है is heart of the objection, मतलब ऑब्जेक्शन का दिल, ऑब्जेक्शन कहाँ से शुरू हुई है, दिल सबसे सबसे ज़रूरी जो है ना पुर्जा होता है हमारे शरीर का दिल। तो जब भी हार्ट की बात करोगे तो वो सबसे ज़रूरी चीज़ हो जाएगी, सार हो जाएगा किसी भी चीज़ का, है ना, एसेंस। सीड करना मतलब सरेंडर करना, गिव अप करना, गिव इन करना, किसी चीज़ को आत्मसमर्पण कर देना। स्टेट यहाँ पे प्लूरल का पजेसिव बना हुआ है, जैसे यहाँ लिखा हो अ बॉयज़ फ्यूचर, एक लड़के का भविष्य है, लेकिन बॉयज़ मान लो 10 हो तो यहाँ पे 10 लगा दूंगा। अब बॉयज़ हो गए 10 तो यहाँ पे बॉयज़ भी लगा दूंगा, पर ये क्या बन गया, बॉयज़। अब बॉयज़ तो गलत हो जाएगा, तो क्या करूँ, इस एस को निकाल दो। तो 10 लड़कों की बात हो रही है, प्लूरल नाउन की बात हो रही है, तो कॉमन प्लूरल नाउन को आप लास्ट वाला एस निकाल करके बनाते हो। वैसे स्टूडेंट्स फी, एक लड़के का पैसा फीस का, अगर मान लो 20 स्टूडेंट्स की फीस है तो क्या करो, 20 स्टूडेंट्स लिख दो, लेकिन स्टूडेंट्स ऐसे हो गया ना, तो इस एस को निकाल दो। तो इस खाली अपोस्ट्रोफी को जब भी लास्ट में आप देखो तो समझ लेना किसी प्लूरल नाउन का पजेसिव बना हुआ है। तो ये ऑब्जेक्शन कई सारी स्टेट्स की हैं, एक राज्य की बात नहीं हो रही।
बढ़े आगे। कह रहा the familiar argument of the states is that health care is a state subject. कह रहा है फैमिलियर आर्गुमेंट जो है, जाना पहचाना जो दलील है स्टेट्स की, वो क्या है, हेल्थ केयर एक राज्य सूची का पार्ट है। जब राज्य सूची का पार्ट है तो आप हमसे पावर्स को मत छीनो, सेंटर की सूची में मत डालो इन पावर्स को। ये आर्गुमेंट हर बार स्टेट्स दिया करती हैं इसी तरह का, समझ गए। आर्ग्यूमेंट की वर्ब है is, health care की वर्ब है इज। राज्य सूची, समवर्ती सूची, केंद्र सूची, ये सब आप पॉलिटी में पढ़ते हो, अगर आप जीएस वगैरह पढ़े होगे तो वहां से आप इसको कनेक्ट करना है ना। कह रहा है through the decades while the center plays the critical role of funding and conceiving targeted programs to ameliorate disease and improve overall healthcare standards, the matter of implementation has always been left to the states. कह रहा है कई डेकेड्स के दौरान, कई दशकों के दौरान, जहां सेंटर प्ले करता है, जहां सेंटर भूमिका को निभाता है, क्रिटिकल रोल की, बहुत ही बड़ी भूमिका को, गंभीर भूमिका को, जो है फंड करने की और कंसीव करने की, जो है पैसा देने की और प्लान बनाने की टारगेटेड प्रोग्राम्स के, और किस लिए, ताकि कम कर पाएँ, एमिलियोरेट कर पाएँ, नरम बना पाएँ बीमारियों को और इम्प्रूव कर पाएँ ओवरऑल हेल्थ केयर स्टैंडर्ड्स को। कह रहा है इस चीज़ के होने के साथ ही डेकेड से सेंटर जबकि ये काम करता आ रहा है, जो मैटर है ना, जो मुद्दा है इसके अमलीकरण का, इसके इम्प्लीमेंटेशन का, वो हमेशा छोड़ा गया स्टेट्स के पास। सेंटर सब कुछ करता है, सेंटर कानून बनाएगा, सेंटर स्कीम बनाएगा, भामाशाह योजना है ना, NRHM, हर स्कीम में पैसा भी सेंटर डालेगा, लेकिन लास्ट में सेंटर जब भी स्कीम बनाता है, हर स्कीम को इंप्लीमेंट स्टेट गवर्नमेंट अपने ढांचे से करती है। इसलिए स्टेट में गवर्नमेंट बोल रही है कि हमारे ढांचे से होने वाला काम है, इसमें आप अपनी टांग मत फंसाओ, समझ गए। सेंटर की वर्ब है प्लेस, मैटर की वर्ब है has always been left to. जब किसी चीज़ को आप लीव टू करोगे किसी और पे, तो आप उसके ऊपर छोड़ दोगे, इंप्लीमेंटेशन को स्टेट के ऊपर छोड़ा गया है। कंसीव करना मतलब किसी चीज़ को फॉर्मुलेट करना, डेवलप करना, किसी चीज़ की नींव रखना। एमिलरेट का मतलब होता है किसी चीज़ को नरम करना, डी इंटेंसिफाई करना, एलिविएट करना, मिटिगेट करना, एसयूएस करना। आपके दर्द हो रहा है, मैं आपके मलम पट्टी लगा दूं तो दर्द को एमिलरेट कर रहा हूँ, कम जो है उसको कम करने की कोशिश कर रहा हूँ। इसका बिल्कुल उल्टा है इंटेंसिफाई और एम्पलीफाई, किसी चीज़ को बढ़ा देना। आगे इस वर्ड को भी आप देखोगे एम्पलीफाई को इसी आर्टिकल में। बढ़े आगे, 100% अंडरस्टैंडिंग दे रहा हूँ भाई हर सेंटेंस की, स्ट्रक्चर के साथ में, वोकैब के साथ में। इस तरीके से पढ़ो कि आपको अंदर से कॉन्फिडेंस आए, ऐसा ही आपको पढ़ना होता है। कह रहा है the centre has an important role in setting standards and amplifying best practices so that the minimum but ever improving standards of healthcare are delivered across the all states. अब बता रहा है सेंटर को ये काम करना क्यों जरूरी है, सेंटर के होने से क्या हमें फायदा होगा। कह रहा है जो सेंटर है ना हमारा, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है किन चीज़ों में। पहला काम है सेट करने में स्टैंडर्ड्स को, और दूसरा एम्पलीफाई करने में और बढ़ाने में बेस्ट प्रैक्टिसेस को।
है ना। अच्छे स्टैंडर्ड को सेट करेगा सेंटर और अच्छी प्रैक्टिसेस को और अच्छा बनाएगा। अच्छा क्यों? ताकि जो मिनिमम लेकिन हमेशा इंप्रूव होते हुए जो स्टैंडर्ड है हेल्थ केयर के, मिनिमम स्टैंडर्ड तो होना ही चाहिए, लेकिन वो ऐसा हो जो हर साल इंप्रूव भी होता रहे। कह रहा है ऐसे स्टैंडर्ड जो है वो डिलीवर हों, वो पूरे हों हर स्टेट के अंदर। अब कोई स्टेट गरीब है, सेंटर उसमें अपनी टांग ना फंसाए तो वो गरीब स्टेट के अंदर तो हॉस्पिटल में डॉक्टर ही नहीं होगा। इसलिए सेंटर की भूमिका यही है कि सेंटर हमेशा नाक घुसा के रखे, क्योंकि हेल्थ केयर जो है लोगों की ज़िंदगियों से जुड़ा हुआ है। अपने मिनिमम स्टैंडर्ड को हर स्टेट से ज़रूरी ज़बरदस्ती पालना करवाए और मिनिमम स्टैंडर्ड हमेशा इंप्रूव करते रहे सारे स्टेट्स के अंदर। समझ गए? तो ये रोल है सेंटर का। सेंटर की वर्ब है has, standard of health care की वर्ब है आर डिलीवर्ड. स्टैंडर्ड्स बहुत सारे हैं, प्लूरल है, इसलिए वर्ब भी प्लूरल है पैसिव वॉइस में। अब मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूँ ना, समझो ध्यान से। रोल दो चीज़ों में है, पहला है सेट करने में और दूसरा है एम्पलीफाई करने में। इन प्रेपोजिशन के दो ऑब्जेक्ट हैं, पहला है सेटिंग नाम का जीरंड, दूसरा है एम्पलीफाइंग नाम का जीरंड। गलती क्या होती है, यहाँ पे मैं एम्पलीफाई लिख दूँ, पीछे का आईएनजी निकाल दूँ, तो आपको खुद ही दिमाग लगाना है भाई इन प्रेपोजिशन के दो ऑब्जेक्ट हैं, तो पहला जीरंड सेटिंग होगा तो दूसरा एम्पलीफाइंग होगा। अगर एग्जामिनर ने एम्पलीफाई लिख करके दिया है तो आपसे वो यही पूछना चाह रहा है कि आप जीरंड का इसका ऑब्जेक्ट दूसरा पकड़ पा रहे हो या नहीं पकड़ पा रहे हो, है ना। बढ़े आगे। कह रहा much like cadres of the IAS are deputed to states based on centralized examinations, there is in principle no reason for such a system not to be affected, but the center needs to be extremely responsive to states' views on the same. अब बता रहा है सेंटर जब जब ऐसा करता है तो कितना फायदा होता है देश को। कह रहा है बिल्कुल उसी तरीके से मच लाइक जैसे कार्डर जो हैं, जैसे अफसर जो हैं आईएएस के, वो डेप्यूट किए जाते हैं स्टेट्स को। कार्डर का मतलब होता है अफसर की सीट, अफसर की या कोई भी जो है पोजीशन की सीट को बोलते हैं कार्डर। कह रहा है बिल्कुल उसी तरीके से जैसे सीट जो है आईएएस की, कार्डर जो है डेप्यूट किए जाते हैं स्टेट्स को, और किसके ऊपर, बेस्ड ऑन एक सेंट्रलाइज्ड एग्जामिनेशन के, यूपीएससी के एग्जाम के ऊपर बेस्ड। यूपीएससी के एग्जाम सेंटर करवाएगा, राजस्थान नहीं करवाएगा, हरियाणा नहीं करवाएगा, है ना। सेंटर ही आईएएस को चुनेगा और फिर राजस्थान और हरियाणा में भेजेगा। कह रहा है उसी तरीके से इन प्रिंसिपल, अगर प्रिंसिपल के तौर पर देखें, थ्योरी के तौर पर देखें, तो कोई रीज़न नहीं है हमारे पास ऐसे एक सिस्टम के इफेक्टिव ना होने का। अगर सेंटर यहाँ पे मेडिकल की सीटों में भी करना चाह रहा है तो ये भी इफेक्टिव होने ही वाला है। कह रहा लेकिन बट जो सेंटर है उसको ज़रूरत है कि वो एक्सट्रीमली रिस्पॉन्सिव हो, पूरा रिस्पॉन्स दे स्टेट्स की, राज्यों की व्यूज़ का, राज्यों के नज़रिए का इस मुद्दे पे ऑन the same. तो कह रहे काम करेगा ये, आईएएस का कैडर भी करता है और डॉक्टर की सीट भी करेगी, होगा, लेकिन सेंटर को अभी सबकी व्यूज़ को सुनना है, किसी को झटक करके भगाना नहीं है, सबकी बात को रिस्पॉन्ड करो और फिर अपने मन की करो, तब आप अच्छे लगोगे करते हुए। समझ गए। कार्डर्स की वर्ब है आर डिप्यूटेड, पैसिव वॉइस में, plural subject plural verb, no reason की वर्ब है is. Again there से क्लोज शुरू हुआ है इसलिए वर्ब के बाद में सब्जेक्ट को हमने रखा हुआ है। सेंटर की वर्ब है नीड्स। स्टेट्स अगेन यहाँ पे प्लूरल का पॉजेसिव बना हुआ है, बहुत सारे स्टेट्स की व्यूज़ की बात हो रही है और इसमें देखने वाला कुछ है नहीं।
मच एज यहाँ पे होना चाहिए। लाइक एक प्रेपोजिशन है, आप यहाँ पे लाइक लिख करके इस क्लोज को गलत बना रहे हो। लाइक वर्सेस एज वाला कॉन्सेप्ट कर चुके हो ना आप, तो यहाँ पे एक पूरा क्लोज है, कार्डर की वर्ब रखी हुई है, तो यहाँ पे मच लाइक होना चाहिए ट्रेडिशनल इंग्लिश के हिसाब से। बढ़े आगे, कह रहा the real problem laid bare during the pandemic is the shortage and extremely uneven availability of quality health care. अब बता रहा है सही प्रॉब्लम क्या है, सेंटर क्यों करना चाह रहा है ये। कह रहा है रियल प्रॉब्लम जो है जो लेड बेयर हुई है, ले बेयर मैंने आपको बता दिया ना, एक्सपोज होना, यहाँ पे अब एडजेक्टिव का काम कर रही है। कह रहा है वो प्रॉब्लम जो एक्सपोज हुई है, सबके सामने आई है इस महामारी के दौरान, वो है शॉर्टेज की और एक्सट्रीमली अनइवन अवेलेबिलिटी की क्वालिटी हेल्थ केयर के। एक शहर में 50 बड़े हॉस्पिटल जिसमें 5000 बेड, और उसके पास में एक कस्बा है उसमें एक हॉस्पिटल है और 3 बेड है उसमें। तो हमारे पास एक तो शॉर्टेज है और अनइवन अवेलेबिलिटी है क्वालिटी हेल्थ केयर की। गांव में कुछ भी नहीं है और शहरों में सब कुछ है। तो यही रियल प्रॉब्लम है जिसको सेंटर सुलझाना चाह रहा है, जो सबके सामने एक्सपोज हुई है, लेड बेयर हुई है ड्यूरिंग the pandemic. समझ गए? प्रॉब्लम की वो है is, laid bare एक एडजेक्टिव है, प्रॉब्लम को मॉडिफाई कर रहा है, वो वाली प्रॉब्लम जो एक्सपोज हुई है, लेड बेयर हुई है। अनइवन मतलब उबड़ खाबड़। कह रहा है through the years attempts are being made to improve this by trying to bridge alternative system of medicines with modern medicine, but these have always been marred by political and religious overtones and a convergence seems unlikely in the near future. अब बता रहे देश में राजनीति कितनी गंदी है। जब जब सेंटर कुछ करना चाहता है, यही राजनेता और स्टेट और सेंटर की लड़ाई के बीच में सारा मामला उलझ जाता है। कह रहा है कई सालों के दौरान, थ्रू the years, पिछले 8, 10, 20 सालों में अटेम्प्ट्स को किया गया है, कोशिशें की गई है इम्प्रूव करने की इस चीज़ को, डॉक्टर्स की भर्ती करें अच्छे से, सबको सुविधा मिले अच्छी, है ना, और कैसे ट्राई करके ब्रिज करने को ऑल्टरनेटिव सिस्टम ऑफ मेडिसिन को मॉडर्न मेडिसिन के साथ में। देखो ऑल्टरनेटिव सिस्टम ऑफ मेडिसिन वो मेडिसिन है जो कि अंग्रेजी दवा पे काम नहीं करता। होम्योपैथी, आयुर्वेद, है ना, यूनानी, ये सब ऑल्टरनेटिव सिस्टम ऑफ मेडिसिन है। तो कई सालों में सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोशिश की है कि ऑल्टरनेटिव सिस्टम मेडिसिन जो है ना, आयुर्वेद को, यूनानी को और होम्योपैथी को ब्रिज कर दें, पुल बना के जोड़ दें मॉडर्न मेडिसिन के साथ। कह रहे लेकिन ये हमेशा मार होते हैं, ये सारे अटेम्प्ट जो है हमेशा डैमेज किए जाते हैं, मार किए जाते हैं, डिस्ट्रॉय किए जाते हैं सियासी और धार्मिक ओवरटोन्स के द्वारा। ओवरटोन का मतलब होता है गुपे छुपे मैसेज। आपने कुछ बोला लेकिन उस मैसेज के पीछे कोई सियासी या कोई धार्मिक बात है, उस आपकी स्टेटमेंट के पीछे कोई धार्मिक रीज़न है। तो इस तरह के कारणों से जब जब ऐसा हुआ है ना, ऐसे अटेम्प्ट्स को खराब ही किया गया राजनेताओं के द्वारा। और कह रहे हैं इनमें जो कन्वर्जेंस है, इन दोनों में जो मेल है, कह रहे हैं ये कन्वर्जेंस दिखाई देती है अनलाइकली आने वाले वक्त में, इन the near future. अगर आयुर्वेद और होम्योपैथी और यूनानी को अंग्रेजी दवाओं के साथ मिला दिया जाए, है ना, ये भी सबके पास अवेलेबल हो ये सिस्टम भी, तो आधी बीमारियों का इलाज जो है बिना दवाओं के हो जाएगा।
लेकिन इन जो सिस्टम्स के अंदर बहुत सारे धर्म विश्वास नहीं करते, जैसे आयुर्वेद में मुस्लिम विश्वास नहीं करते, जैसे यूनानी में हिंदू विश्वास नहीं करते, यूनानी के अंदर आपको ज़्यादा मिलेंगे क्रिश्चियंस, पारसी। तो हमेशा धार्मिक और रिलीजियस भावनाएं सामने आ जाती हैं। हमारे राजनेता जो हैं इनको मिलने नहीं देते क्योंकि उनके अपने जो है बीच में फंसे हुए हैं दांव पेच। समझ गए। अटैम्प्ट्स की वर्ब है are being made, ये पैसिव वॉइस में है। ब्रिज का मतलब होता है मिलाना, दो चीज़ों को पुल बना करके। दीज की वर्ब है have always been marred, मार का मतलब होता है डिस्ट्रॉय करना। अगेन ये पैसिव वॉइस में है। इन अटेम्प्ट्स को मार किया गया, डिस्ट्रॉय किया गया, इनको परेशान किया गया। कन्वर्जेंस आप जान गए हो, दो चीज़ों में एग्रीमेंट, मेल, है ना। कन्वर्जेंस की वर्ब है सीम्स। ओवरटोन होता है दुपी छुपी हिडन जो है इनडायरेक्ट मैसेज। कोई नेता ने बोल दिया ना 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 हम तो आयुर्वेद में विश्वास नहीं करेंगे, उसका ये कहना है कि हमारा रिलीजन जो है और हमारे जो वोटर हैं जो हम उस रिलीजन को फॉलो करते हैं उनके लिए ये जो है हराम है, है ना, वो लोग इस चीज़ को जो है फॉलो नहीं कर सकते। तो इस तरह के कारणों से हमारे देश में मेडिसिन आगे नहीं बढ़ रही। समझ गए। कह रहा है the import of the proposals should not be made hostage to a centre states power struggle. कह रहा है जो इंपोर्ट है, इंपोर्ट आपने देख लिया, इंपॉर्टेंस का शॉर्ट फॉर्म है। कह रहा है जो इंपॉर्टेंस है, जो महत्वपूर्णता है इन प्रपोजल्स की, उसको आप हॉस्टेज नहीं रख सकते हो, उसको आप बंदी नहीं बना सकते हो, उसको आप खराब नहीं कर सकते हो स्टेट सेंटर की पावर स्ट्रगल के बीच में, सेंटर और स्टेट के बीच के शक्तियों की लड़ाई के बीच में। समझ गए ना। इंपोर्ट की वर्ब है should not be made hostage. देखिए मेक हॉस्टेज टू एक फ्रेज होता है। हॉस्टेज मतलब बंदी, जिसका अपहरण हुआ हो, जिसको किडनैप किया हो। जब आप किसी चीज़ को मेक हॉस्टेज टू समथिंग करते हैं ना, तो आप किसी दूसरे चीज़ के हवाले छोड़ देते हैं। जैसे एक अपहरणकर्ता के सामने एक अपहरण किया हुआ बंदी होता है। अपहरणकर्ता जो किडनैपर है वो चाहेगा वही उसके साथ होगा। वैसे ही इस मामले को आपको हॉस्टेज नहीं बनाना है सेंटर स्टेट के पावर स्ट्रगल के सामने। ऐसा ना हो ये प्रपोजल जो है इस पावर स्ट्रगल के हिसाब से आगे बढ़े, सेंटर स्टेट की पावर स्ट्रगल के बीच में हमें देश के फ्यूचर से खिलवाड़ नहीं करना है। इस मेक हॉस्टेज नाम के फ्रेज पे मैंने एक सेंटेंस ही बना दी है, lives of many Afghans have been made hostage to an imminent civil war. कई अफगानियों की जिंदगियां अधर में हैं, हॉस्टेज में हैं, एक इमिनेंट सिविल वॉर के ऊपर। सिविल वॉर हुई तो शायद जिंदा नहीं बचेंगे, सिविल वॉर नहीं हुई तो शायद आराम से जीते रहेंगे। तो सिविल वॉर के ऊपर पूरी जिंदगियां उनकी हॉस्टेज होकर के बैठी हैं, अटकी हुई हैं। ऐसे आप इस जो है फ्रेज को यूज़ करें। बढ़े आगे। कह रहा efforts must be made to build more consensus involving stakeholders such as the IMA, state medical councils and representatives of healthcare groups. कह रहा है एफर्ट्स किए जाने चाहिए, पूरी कोशिश होनी चाहिए कि बिल्ड करें और कंसेंसस को जिसमें इन्वॉल्व हो सारे के सारे भागीदार स्टेक होल्डर्स, जैसे कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, स्टेट की मेडिकल काउंसिल और हेल्थ केयर ग्रुप्स के रिप्रेजेंटेटिव्स। सबको बुलाओ, बिठाओ, बात करो, ऐसे एफर्ट्स बनाओ ताकि कंसेंसस बने। लड़ाई झगड़े से कुछ नहीं पड़ा, इस रूल को लगाना है, बहुत अच्छा रूल है, लेकिन आम सहमति से, सबकी राय से। समझ गए।
चलिए, सिंपल आर्टिकल आज का, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, है ना, जितना था मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। अब आ जाओ फटाफट से अपने क्विज़ पे। मन से देखा है तो मन से नंबर भी मिलने चाहिए, 5 में से 4 तो कम से कम आपको मिले, है ना। आपको यहाँ पे प्रेजेंट सब्जेक्टिव मूड देखना है, कैसे लगेगा, लगेगा तो कैसे लगेगा, पहले ये देखना लगाना है, और लगाना है तो कैसे लगाना है। फिर आपको यहाँ देखना है adhere to, comply to, abide with, comply by, इनमें से कौन सा वाला सही है जो आप यहाँ पे रख सकते हो। सेंटेंस पढ़ोगे आप अपने हिसाब से इसका मीनिंग निकल जाएगा, है ना। फिर आपको यहाँ पे 2 एरर्स को ढूंढना है। अब बता दूंगा तो आप वैसे ही पता कर लोगे, तो आप खुद ही देखो, 2 एरर्स हैं इसके अंदर इसी सेंटेंस में। आपको फर्स्ट कमेंट में आंसर डाल रहा हूँ, वहाँ से चेक कर लेना, ठीक है। अच्छा, लास्ट वाले में आपको एक वन वर्ड दिया गया है, किसी काम की फाइनल कॉल लेने का एल्बो रूम या लीवे। किसी काम पे आखिरी फैसला लेने के जो आपका विवेक है वो क्या कहलाता है, कन्वर्जेंस, इंपोर्ट, ओवरटोन या डिस्कशन, है ना। एक वन वर्ड है, जरूर से आंसर करना। कितने मार्क्स आपको मिले आउट ऑफ 5, कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में आपको मेरा आंसर्स मिलेगा पांचों का। साथ ही साथ आपको डिस्क्रिप्टिव का क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया है ना, कितना आपको लगता है ज़रूरी है ऐसे रूल्स को लगाना, चाहे बिना बातचीत के लगाया जाए, जो देश हित में हो, क्या उन पे बातचीत किए बिना भी ऐसे रूल्स को अप्लाई किया जाना चाहिए भारत सरकार के द्वारा या नहीं। ऐप को सैटरडे को लॉन्च करेंगे, सैटरडे को मोस्ट प्रोबेबली अपने कोर्सेज आ जाएंगे। 1 या 2 दिन का पेशेंस रखें, सारे कोर्स मैं आपको सैटरडे को बताऊंगा कैसे कैसे लॉन्च कर रहे हैं। चलिए, अंटिल then signing out.